दोसतो सभी राज्यों के भूत्पूर्ध डिसे विल्ड सेन को और जो सेने किसी युद्ध में, काउंटर इंसर्जेंसी में या किसी एक्सन में सहीद होगे उनकी वीराँगनाओं को किस-किस राज में एक मुस्ट कितना X-gracia amount मिलता है और किस-किस राज में एक मुस्ट के साथ-साथ मासिक X-gracia amount भी मिलता है तो हर राज के हिसाब से पूरी डेटेल से देखेंगे ये ख़बर इस वीडियो के माध्यम से तो नमस्कार दोस्तो एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने Scenic Welfare YouTube चैनल में वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वैल आइकन को दबाना ना बोलें और अपने दोस्तों के साथ सेर धरूर करें दोस्तो सबसे पहले मैं आपको यह जानकारी देदू के जितने भी हमारे भूतपूर सैनिक हैं, पैंसनर हैं और उनकी वीरांगनाओं के लिए केंद्रिय सैनिक बोर्ड ने गाइड़बुक निकाली हैं, यह दो गाइड़बुक हैं, पहली गाइड़बुक यह है जो वॉल्यूम वन गाइड़बुक 2020 वैलपेर इसके, यह डिपार्टमेंट ऑफ एक्सरस्मेंट वैलपेर, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से प् दूसरी है, कंपेरेटिव एनलाइसिस, कंसेशन इन बेनिफेट्स प्रोवाइड़बुक यूनियन टेरिटरीज, यह बोल्यूम टू है, यह बी केंद्रिय सैनिक बोर्ड डिपार्टमेंट ऑफ एक्सरस्मेंट वैलपेर, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से प्रोवा आएंगी, आप वहाँ स्टडी कर सकते हैं, या वहाँ से इनकी पीडियेप भी डाउलोड कर सकते हैं, अब आएए दोस्तों मुद्दे की बात पर जो एक्स ग्रेशिया दिया जाता है, वीरांगनाओं को और डिसेविल्ट सूल्जर को उसका जो लेखा जोका है, वो राज लेके 3 लाख रुपे तक दिया जाता है, वहीं दोस्तों अरनाचल और आसाम दोनों का डेटा हमारे पास उपलब्द नहीं है, और बिहार की तरफ से वीरांगनाओं को 11 लाख रुपे की आर्थिक सायता दी जाती है, जबकि जवानों को जो डिसेविल्ट सूल्जर हैं, उ 10 लाख रुपे, 50% हैं तो उनको 5 लाख और 25 लाख रुपे, वहीं दोस्तों दिल्ली की तरफ से वीरांगनाओं को दिये जाते हैं 10 लाख रुपे और 60% से उपर डिसेविल्टी के साथ अगर कोई सेनिक है तो उसको दिये जाएंगे 5 लाख रुपे और 59 से नीचे डिसेव में, इंसर्जेंसी में सहीद होएं तो उनकी वीरांगनाओं को दिये जाएंगे 10 लाख रुपे और अगर सोल्जर डिसेविल्ट हुआ है तो उसको दिये जाएंगे 3 लाख रुपे और अगर दोस्तों ड्यूटी परफॉर्मेंस करते हुए जो की ड्यूटी अट्यूटी होता है तो उसके नेक्स्ट अपके इनको 8 लाख रुपे चाहें बच्चे हों पेरेंस हों या उनकी वीरांगना हों और अगर इंडियूजल जो भी उनके इलिजिविल फेमिली मेंबर उनकी एजूकेशन के अंसा उसको जौब दिया जाएगा उनके बच्चों को सूलजर को धाई जार रुपे दिये जाएंगे चीफ मिनेस्टर जवान रिलीफ फंड की तरफ से वीरांगनाओं को 10 लाख रुपे और डिसेविल्ट सूलजर को 5 लाख रुपे दिये जाएंगे सहीद की वीरांगना को और डिसेविल्ट सूलजर दोनों में जो भी हैं उन को lifetime तक दिया जाएगा अगर वीरांगना साधी कर लेती है तो उनको साधी तक मिलता रहेगा 1000 रुपे महिना हर्याना सरकार की तरफ से 50 लाख रुपे वीरांगना को दिये जाएगे और disability के अनसार severity of disability soldiers को 5 लाख से लेके 15 लाख रुपे तक की साहता दी जाएगी हिमाचल पिर्देश की तरफ से चाहे पेरा military force का जमान हो या defense का वीरांगना को 20 लाख रुपे मिलेंगे disabled soldier 50% तक हुआ है तो उसको धाई लाख रुपे अगर 50% से बिलो है तो उसको एक लाख रुपे मिलेंगे जम्मू एंड कस्मिर union territory की तरफ से वीरांगना को 5 लाख रुपे और disabled soldier को 45 लाख रुपे और partial disabled soldier को 10 लाख रुपे मिलेंगे जारकन की तरफ से वीरांगना को 2 लाख रुपे जबकि disabled senik को 1 लाख रुपे करनाटक की तरफ से वीरांगनाओं के लिए 5 लाख रुपे 51% disability है या उससे जादा तो जवान को 5 लाख रुपे और 50% से लेस है तो 1 लाख रुपे की सहता दी जाएगी केरला की तरफ से अगर कोई जवान जब्मू कस्मीर में सही दुआए तो उसकी वीरांगना को 10 लाख रुपे और किसी अन्राज में सही दुआए तो उसकी वीरांगना को 5 लाख रुपे सोलजर को उसकी डिसेबिल्टी के अनसार एक लाख रुपे से लेके तीन लाख रुपे तक की साहता दी जाएगी मद्पिर्देश में दोस्तों वीरंगना के लिए 10 लाख रुपे और डिसेबिल्टी 25 परसेंट है तो 5 लाख रुपे और 100 परसेंट है तो 10 लाख रुपे महराश्ट की तरफ से वीरंगनाओं के लिए 25 लाख रुपे और disability 1-25% है तो सेनकों को 5 लाख 26-50% है तो 8.5 लाख और 51-100% है तो 15 लाख रुपे दिये जाएंगे दोस्तो मनीपुर की तरफ से वीरंगनाओं के लिए 1 लाख रुपे और disabled soldier के लिए 50,000 रुपे का प्रावदान है वहीं मेघाल्य की तरफ से नेक्स्ट आपकिन को 15 लाख रुपे और disabled soldier को 5 लाख रुपे की सहता दी जाएगी विजोरम सरकार की तरफ से वीरंगनाओं के लिए 6 लाख रुपे और disabled soldier 75% से ज़्यादा disability है तो 3 लाख 50 से 75 के बीच में 2 लाख और 25 से 50% disability है तो 1 लाख नागा लेंड का डेटा अवलेबिल नहीं है जबकि उडिसा में वीरंगनाओं के लिए 5 लाख का प्रावधान है disabled soldier के लिए कोई provision नहीं है दोस्तो पंजाम में सहीद की वीरंगनाओं के लिए 5 लाख रुपे disability 75% से उपर है तो 4 लाख रुपे disability 51 से 75% के बीच में है तो 2 लाख रुपे और अगर disability 25 से 50% के बीच में है तो 1 लाख रुपे की साहता दी जाएगी राजिस्तान में दोस्तो वीरंगनाओं के लिए 50 लाख रुपे जबकि 40% और उससे उपर disability है तो जबान को 30 लाख रुपे की साहता दी जाएगी ये राशी 14 फर्वरी 2019 से शुरू की गई है सिक्के में वीरंगनाओं के लिए 25 ला और totally disabled double amputed या total blend है सेनिक तो उसको 15 लाख अगर single amputed या one eye blend है तो 10 लाख रुपे और दोस्तो तिर प्रा में 5 लाख रुपे वीरंगनाओं के लिए 50% या उससे उपर disability है तो 3 लाख जवानों को और disability 50% या उससे नीचे है तो 2 लाख रुपे की साहता दी जाएगी अना में दोस्तो 5 लाख रुपे वीरंगनाओं के लिए double amputed soldier के लिए 3 लाख रुपे, single amputed soldier के लिए 2 लाख रुपे, burn या gun suit bund soldier के लिए 1 लाख रुपे की साहता है उत्राखन में दोस्तो वीरंगनाओं के लिए 10 लाख रुपे, disabled soldier के लिए कोई साहता नहीं UP government की ओरसे 1962, 1965, 1971 की वीरंगनाओं के लिए और दोस्तो 6 लाग disabled soldiers के लिए ये UP police armed forces साहता संस्थान की तरफ से दिये जाते हैं और दोस्तो वहीं 10 लाग रुपे UP police armed forces साहता संस्थान की तरफ से वीरंगनाओं को दिये जाते हैं उनकी डॉटर की साधी के लिए 2 लाक रुपे दिये जाते हैं स्टेट गबर्मेंट की तरफ से 20 लाक रुपे उनकी वीरांगनाओं को दिये जाते हैं 5 लाक रुपे उनके पेरेंट्स को दिये जाते हैं बंगाल में दोस्तों, आपसरों की वीरांगनाओं के लिए 3,00, रुपे, जेसियोज की वीरांगनाओं के लिए 2,00, रुपे, जवानों की वीरांगनाओं के लिए 1,00, रुपे, और disability अगर 60% है, तो आपसर के लिए 1,00, रुपे, जेसियोज के लिए 1,00, रुपे, जवान क लिए 45,000 रुपे अगर किसी military operation में या snake bite के कार्टने से किसी तरह से death हो जाती है तो officer को 6000, JCOs को 40,000 और wars को 30,000 रुपे दिये जाएंगे ये बंगाल की तरफ से दोस्तों अंडमान निकोबार की तरफ से कोई data उपलब नहीं है चंडीगर की तरफ से दोस्तों 10,000,000 रुपे वीरंगनाओं को दिये जाते हैं और 5,000,000 रुपे फिलेट के लिए दिये जाते हैं दो लाक रुपे disabled soldier के लिए जाते हैं ये अगर duty के दोरान death होती है या disability होती है तो अगर death किसी terrorist attack में होती है या किसी duty पर होती है जो attributable to service है और disability 50% या 75% है तो जवान को 1,000,000 रुपे अगर सहीद होएं तो उनकी वीरंगनाओं को 10,000,000 रुपे और उनके घर के लिए 5,000,000 रुपे अगर दोस्तों disability 25-50% है तो जवान को 50,000 रुपे दिये जाएंगे और दोस्तों अगर death किसी war या किसी action में हुए है अगेस्ट मिलिटेंट तो वीरंगनाओं को 15,000,000 रुपे और 5,000,000 रुपे उनको फिलेट के बदले दिये जाएंगे अगर किसी international war में सहीद हुए है तो उनकी वीरंगनाओं को 20,000,000 रुपे और उनको फिलेट के लिए 5,000,000 रुपे ये चंडीगर का डेटा है दोस्तों पंड चेरी की तरफ से कोई डेटा उपनाब नहीं है वहाँ कुछ नहीं दिया जाता है तो दोस्तों ये थी जानकारी इस वीडियो में सभी राज्यों त्वारा अपने अपने यहाँ पर जो एक्स ग्रेशिया एमाउंट सहीदों की बिदवाओं और डिसेविल सेनकों को जो दिया जाता है आसा करता हूं जानकारी अच्छी लगी होगी अगर जानकारी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ सेर करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंच जैवारत